हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। तो सर्दियों में एक ही टेंशन रहती सभी माओ की, जिनके छोटे बच्चे उन्हें तो ज़्यादा ही टेंशन लगी रहती है कि उनके बच्चे बीमार ना पड़े, खांसी जुकाम ना लगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेंशन रहती है क्योंकि ना वो टोपी लगाते हैं ना जूता मोजा पहनने से एकदम इनकार कर देते हैं, और पहना भी दो ज़बरदस्ती तो निकाल के फेंक देते हैं। ऐसे में क्या होती है, खांसी जुकाम सर्दियाँ एकदम पकड़ लेती, जकड़ लेती हैं और इसके लिए हमें बार बार डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो बहुत ही ज़्यादा माँ परेशान हो जाती हैं। लेकिन मैं क्या करती हूँ, अपने बच्चों को घरेलू नुस्खे से ठीक करती हूँ, मतलब तेल की मालिश करती हूँ। जैसे दादी नानी सभी मालिश करती है ना, तो ये तेल मैं घर पे खुद तैयार करके रखती हूँ, रोज़ सुबह शाम उन्हें लगा देती ताकि सर्दी उन्हें ना लगे। तो जिसके लिए क्या करती हूँ मैं, यहाँ पे लेती हूँ सरसों का तेल। ये वही कटोरी है जिससे मैं बार बार मैं ये तेल बना के रख लेती हूँ, इसलिए इससे से ये पूरी काली पड़ गई ये कटोरी। यहाँ पे सबसे पहले हमारा जो काम है ना, चार पांच कलियां ले लेना है लहसुन की, इससे अच्छे से कट कर लेना है। और एक प्याज ले लेना है छोटा सा, क्योंकि लहसुन प्याज बहुत तासीर गर्म रहती, इसलिए हम अपने तेल में इसका इस्तेमाल करेंगे। अब इस तेल को पकने देना है। अब यहाँ पे हमारा जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है अजवाइन। जी हाँ दोस्तों, अजवाइन की तासीर बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है, इसके सर्दियों में हमें खास इस्तेमाल करना चाहिए। बच्चे बड़े सभी को इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अपने पैर में तले में लगा के ये तेल जब मालिश करके सोएंगे ना, सर्दी खांसी नहीं पकड़ेगी। तो यहाँ पे इस अजवाइन को इसमें मैंने डाल दिया है और इसे पकने देना, इसका कलर टोटली चेंज होने देना, इतना इसे पकने देना है। और बस इसी नुस्खे से हम ये तेल बनाकर इस्तेमाल करती हूँ। मैं तो स्पेशली बना के रख लेती हूँ और अपने बच्चों की तीन टाइम इस तरह से मालिश करती हूँ। तो इससे खांसी जुकाम सर्दी बुखार आपके बच्चों को छुएगी नहीं। स्पेशली अगर हो भी गई है तो इस तेल से आपको पाँच बार मालिश करना है दिन में। सारे काम धाम छोड़ के आपको ये तेल से मालिश करना है। बच्चों को डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा, मेरी गारंटी। अगर आप इससे मालिश करते हो ना, आपके बच्चों को सर्दी जुकाम होगी ही नहीं। अब ये तेल चूंकि पक गया है तो इसे छन्नी से छान लेना है। तो इसे छान के रख देना है ठंडा होने के लिए। और जब हम मालिश करेंगे बच्चों को ना, इसे थोड़ा सा और गुनगुना करके ही मालिश करना है। सादे ठंडे तेल से मालिश ना करें, तेल ठंडा हो जाता है, सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हैं। अब ये तेल ठंडा हो जाएगा तो इसमें एक चीज़ हमें और ऐड करना है, वो मैं बताती हूँ। ये है नूरानी का तेल। तो ये नूरानी का तेल इसमें हमें दो चम्मच ऐड कर देना, जब भी मालिश करें तो इसमें ऐड कर देना है और बाकी का तेल हमें बॉटल्स में भर के रख देना है। तो ये तेल मैं रिकमेंड करती हूँ और मैं अपने बच्चों को भी लगाती हूँ। तो ये तेल को बस हमें सर्दियों में इस्तेमाल करना है, गर्मी में इससे मालिश नहीं करना है फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं आप, इसकी प्राइस भी यहाँ पे डली हुई है, दो सौ सैंतालीस रुपये का ये तेल है। और जब भी मालिश करें इस तेल से इसे डाल देना है। अगर आपके बच्चों को खांसी जुकाम है तो आपको पाँच बार मालिश करना है। तो ये तेल से मैं मालिश करती हूँ, आप लोगों देख लीजिए, और इससे खांसी जुकाम नहीं होगा। और खांसी जुकाम हो भी गई है तो इसमें आपको थोड़ा सा विक्स ऐड कर देना है, तेल गुनगुना करके उसी से आपको मालिश करना है। बहुत ही फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही राहत मिलेगी, खांसी जुकाम छू मंतर हो जाएगी। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, रखें अपना ध्यान। Bye bye, thanks for watching.